मारवाडी मेडी आप देख रहे हैं मोसम को लेकर बड़ी अपटीट बंगाल की घाड़ी पर बना निम्न दबाव का छेतर आज डिप्रेसन में बन जाएगा इसके परभाव से मान्जून की अक्सी रेखा दक्सिन में आ रही है इस बड़े बदलाव से मत्य भारत तक्सिन भारत तता पस्चीमी भारत के कई राज्यों में मान्जून की बारिस बढ़ने वाली है अगले तीन दिनों के दोरान उड़ी सा से लेकर 36 गड़ मत्य परदेश महराष्ठ के कई सहरों में भारी भारिस होने के संभावना है और बड़ी बात यह है यह है ताकतवर सिस्टम गुजरात और राजिस्तान के भी कई हिस्सों में भारी बारिस देगा राजिस्तान के मौसम को लेकर भी बड़ी अप्टेट है लेकिन उससे पहले आज बंगाल की खाडी के बारे में बात करेंगे क्योंकि अक्सर आपने सुना होगा बंगाल की खाडी से उठा भेंकर तुफान और मानसून सीजन में भी बंगाल की खाडी का महत्वपून रोल है देखे मेब के जरिये समझिएगा यह बंगाल की खाडी कहां है देखे यह बंगाल की खाडी है और मानसून सीजन के दोरान यहीं से पूरे भारत में हवा जाती है जिसकी वज़े से बारिस होती है और साइड में आप देख रहे होंगे अरब सागर मानसून में यहां से भी बारिस होती है और आपने देखा होगा मानसून के जाने के बाद खास कर राजिस्तान में सर्दियों में जो बारिस होती है वो होती है यहां से इसे WD या पस्चीमी विक्सोब कहते हैं क्योंकि बीच में कहीं पर भी पहाड नहीं होने की वज़े से बादल पाकिस्तान समेत कई देशों को क्रोस करते वे सीधे भारत पहुंच जाते हैं और यहां पर पहाडों की वज़े से बादलों की रुकावट होती है और इसकी वज़े से सर्दियों में भी यह बारिस देखी जाती है अधिकतर पस्चीमी विक्सोब है भारत में सर्दियों में ही आते हैं हालांकि अभी भी पस्ची मी विक्सोब आते हैं लेकिन उतने सक्ती साली नहीं होते। अभी आपने देखा होगा स्री गंगा नगर में भारी भारी बारी सुई थी जहां पर सेना को बुलाय गया था उस समय यही हुआ था। के 11 जिलों में तेज बारिस हुई है सबसे ज्यादा बारिस धोलपुर और स्री गंगा नगर जिले में हुई है। बारिस आगे भी जारी रहेगी लेकिन सबसे बड़ी अपटेट यह है 10 और 11 अगस्त को राजिस्तान के 23 जिलों में भारी बारिस होने की संभावना दिखाई मौसमी भाग ने तो पूर्वी राजिस्तान में आगले तीन दिन भारी बारिस का अलर्ट अभी से जारी कर दिया है इसका कारण यह है ओडिसा और पस्चीमी बंगाल तट के पास बंगाल की खाड़ी के उपर एक लो प्रेसर सिस्टम बना हुआ है यह सिस्टम दक्सिनी प पस्चीमी भारत की और मौ कर रहा है और मानसून की अक्से रेका भी जेसलमेर कोटा के उपर से गुजर रही है और यह जो अक्से रेका है यह बंगाल की खाड़ी के उपर बने लो प्रेसर एरिया से गुजर रही है और दूसरी तरब एक साइकलोनिक सर्क्यूलेशन पूर्वोतर अरब सागर के उपर है तो इन सबी मोसमी सिस्टमों की वज़े से खासकर भारत के मद्धे इस्तानों पर काफी तेज बारिस हो सकती है और इसके कारण गुजरात और राजिस्तान के पूर्वी हिस्सों में भी भारी बारिस हो सकती है संबावना है कि 9 अगस्त को राज्ये के कोटा उदैपूर के साथ जोतपूर संबा के जिलों में कहीं कहीं पर मद्धेम और तेज बारिस हो सकती है और 10 और 11 अगस्त को असमेर बांसवाडा बारा भीलवाडा बूंदी समेत पस्चिमी राजिस्तान के बाड मेर जेसल मेर जाल होंगा फिलाल के लिए इतना ही धन्यवाद